आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज मोतीलाल नेहरू स्टेडियम भोपाल में आयोजित यूथ महापंचायत और युवा नीति की घोषणा कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलन किया। उन्होंने इस अवसर पर प्रदेश के युवाओं को नीट परीक्षा में पांच फीसदी आरक्षण देने और मेधावी छात्र योजना में पात्रता के लिए वार्षिक आय सीमा छह लाख से बढ़ाकर आठ लाख करने की घोषणा की। युवा नीति में दस हजार से ज्यादा सुझावों को शामिल किया गया है। मुख्यमंत्री ने युवाओं को इस नीति में दस अहम बिंदुओं की भी जानकारी दी। यूथ महापंचायत में प्रमुख रूप से कल्याणकारी योजनाओं के युवा हितग्राही, विभिन्न क्षेत्रों के यंग अचीवर्स, विद्यार्थी और यंग प्रोफेशनल्स शामिल हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने लोगों को आगाह किया है कि कोविड महामारी अभी समाप्त नहीं हुई है। देश में कोविड की स्थिति को लेकर नईदिल्ली में मीडिया को संबोधित करते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने बताया कि प्रतिदिन विश्व स्तर पर कोविड संक्रमण के औसतन चौरानवे हजार मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन भारत में संक्रमण के सिर्फ नौ सौ छियासठ मामले हैं, जो विश्व के कुल संक्रमण का सिर्फ एक प्रतिशत है। श्री भूषण ने अन्य बीमारियों से ग्रसित लोगों को भीड़भाड़ वाले स्थानों पर मास्क लगाने और कोविड अनुकूल व्यवहार का पालन करने को कहा है। गुजरात में सूरत की एक अदालत ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को मोदी सरनेम को लेकर की गई टिप्पणी पर 2019 में दर्ज आपराधिक मानहानि मामले में दोषी करार दिया है। अदालत ने उन्हें दो साल की जेल की सजा भी सुनाई है। हालांकि न्यायिक मजिस्ट्रेट एच एच वर्मा की अदालत ने राहुल गांधी को जमानत दे दी है और सजा पर तीस दिन की रोक लगाई है, ताकि वे इस अवधि में ऊपरी अदालत में अपील कर सकें। फैसला सुनाते जाते समय राहुल गांधी भी अदालत में मौजूद थे। कांग्रेस नेता ने 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले कर्नाटक के कोलार में एक जनसभा को संबोधित करते हुए मोदी सरनेम पर यह आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। शिवपुरी जिले में मध्यप्रदेश जन अभियान परिषद द्वारा विकासखंड नरवर में कल जल अमृत संजीवनी अभियान की शुरूआत की गई। इस अवसर पर यहां मढ़ई की पहाड़ी पर जल संचय करने के उद्देश्य से जन भागीदारी द्वारा कंटूर ट्रेंच खोदने का शुभारंभ किया गया। युवाओं द्वारा यहां प्रतिदिन एक घंटे श्रमदान करते हुए खंती खोदी जाएगी, जिसमें बरसात के दिनों में विभिन्न प्रजातियों के पौधों के बीज डाले जाएंगे, ताकि पहाड़ी क्षेत्र की भूमि का क्षरण न हो और जमीन में पानी का संचय हो सके। देश आज शहीद दिवस के अवसर पर महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरू को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है। एक ट्वीट में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरू के बलिदान को भारत हमेशा याद रखेगा। उन्होंने कहा कि इन महान लोगों ने देश के स्वतंत्रता संग्राम में अतुलनीय योगदान दिया। रमजान का पवित्र महीना कल से शुरू होगा। रुअत हिलाल यानी चंद्रमा देखने के लिए बनी समिति ने कल नईदिल्ली में घोषणा की कि रमजान का चांद कल शाम को नहीं देखा गया।
भोपाल में आईएसएसएफ निशानेबाजी विश्वकप प्रतियोगिता में आज दस metre air rifle mixed team स्पर्धा में नर्मदा नितिन राजू और रुद्राक्ष बाला साहेब पाटिल की भारतीय जोड़ी ने चीन को सोलह आठ से पराजित कर कांस्य पदक अपने नाम किया। प्रतियोगिता में ये भारत का तीसरा पदक है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राजस्थान, ओडिशा, दिल्ली और बिहार में नए पार्टी प्रमुखों की नियुक्ति की है। छिंदवाड़ा में कलेक्टर ने आज कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के संबंध में बैठक ली। टीकमगढ़ जिले में ई केवाईसी के लिए सुबह नौ बजे से रात आठ बजे तक आधार केन्द्र खोले जाएंगे। आगर मालवा जिले की ग्राम पंचायत पालखेड़ी में महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम आयोजित किया गया। केन्द्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय के भोपाल परिसर में आयोजित दो दिवसीय राष्ट्रीय व्याकरण शोध संगोष्ठी का समापन हो गया। वरिष्ठ पत्रकार पद्मश्री अभय छजलानी का आज सुबह निधन हो गया। वे लंबे समय से अस्वस्थ थे। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।